नमस्कार दोस्तों फिर स्वागत है आपके एक नई वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है Vivo Y71 और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मुबाइल में यहाँ पर screen recording कैसे कर सकते हैं वो भी voice के साथ तो screen recording के setting करने के लिए आपको यहाँ पर ऐसे slide करना है नीचे से तो यहाँ पर आपको as capture का option देखने को मिलता है आपको यहाँ पर इसे दवा कर रखना है और इसके बाद ऐसे scroll करेंगे तो यहाँ पे आपको दो section देखने को मिल जाते हैं यहाँ पे आपका three finger वाला screen shot और यह सब देखने को मिल जाता है और यहाँ पे जो screen recording वाला section है नीचे की साइड यहाँ पे आप screen recording के लिए इसको click कर सकते हैं तो यहाँ पे आपका voice record होगा जब आप इसे on कर देंगे और अगर आप अपना touch show करना चाते हैं तो आप इस पे click कर लेंगे तो यहाँ पे आप इसे on कर देंगे और इसे भी on कर देंगे अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे screen recording करते वक्त आपका notification वगरा आपको disturb ना करें float ना करें यहाँ पे तो आप इसे on कर देंगे और यहाँ से आप instructions भी follow कर सकते हैं तो यह तीन चीज़े आपको on कर देनी हैं और इसके बाद यहाँ पे आप back कर देंगे अब screen recording करने के लिए आप ऐसे scroll करेंगे और यहाँ पे एक बरसे touch करेंगे और यहाँ सबसे उपर आपको screen recording का option देखने को मिल रहा है आपको इस पे click कर देना है और इसके बाद start recording पे click कर देंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यह timer show कर रहा है और यहाँ पे जहाँ जहाँ आप touch करेंगे आपका touch भी show करेंगा और यहाँ पे आपके screen भी record होती रहेगी तो यहाँ पे मैंने screen recording कर ली है और यहाँ पे आपको जो timer है इस पे दुबारा से आपको click कर देना है तो आपके screen recording यहाँ पे save हो चुकी है successfully और यह आपके mobile का जो gallery है उसमें आपको देखने को मिलता है तो मैं album पे click कर लूँगी और इसके बाद ऐसे scroll करूँगी तो एलबम पे click कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे आप ऐसे scroll करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं screen recording का option देखने को मिल रहा है आपको इसपे click करना है और इसपे click करके इसे play कर लेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यह timer show कर रहा है और यहाँ पे जहाँ जहाँ आप touch करेंगी आपका touch भी show करेगा और यहाँ पे आपके screen recording करके दिखा दिया है तो चली मिलते हैं आपको इक next video में तब तक के लिए नमश्कार